लेता है सर, वो अपने एक्स्ट्रा अमाउंट्स को डिपॉजिट कर देता है बैंक्स में, पैसा सेफ रहेगा, सिक्योर रहेगा और एक नई इनकम भी जनरेट करेगा, इंटरेस्ट के नाम से एक नई इनकम भी मिलेगी बैंक में रखने से। और वही एक्स्ट्रा पैसा जो हमारा पैसा है वो डिपॉजिट करने के बाद किसी और को लोन के रूप में, एडवांस के रूप में प्रोवाइड कर देना या किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट के रूप में दे देना, ये क्या है, एक मेडिएटर का काम है। और ऐसा करके बैंक क्या करते हैं, बेसिकली वहाँ से इनकम लेते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं और उस इंटरेस्ट का जो मार्जिन होता है एक्चुअल में, यानी कि जो लोन का इंटरेस्ट होता है वो हमेशा हाई होता है, जो डिपॉजिट का इंटरेस्ट है वो हमेशा लो होता है, एंड दैट्स जो डिफरेंस होता है सर, जो मार्जिन होता है दोनों का, वही बैंक्स की इनकम का मेजर सोर्स होता है। तो बैंक बहुत सारे काम करते हैं और हमेशा याद रखिएगा जब भी कोई काम बैंक करते हैं सर तो डिफरेंट एक्ट का इस्तेमाल करेंगे। देखिए कहने से कोई भी चीज नहीं होती, आप जानते हो, हमेशा आपको ये बात लिखित में पता होनी चाहिए। जब हम किसी भी बात को प्रूफ करते हैं एविडेंस के तौर पर, अगर हम किसी भी बात को यहाँ पर कंफर्मेशन करना चाहते हैं तो हमारे पास ये भी कंफर्म होना चाहिए कि ये बात कहाँ मेंशन की गई है। जैसे हम बार बार कहते हैं कि भारतीय संविधान में हमें इतने परसेंट आरक्षण मिला है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की ये शक्तियां हैं। जब हम पॉलिटी पढ़ते हैं तो भारतीय संविधान को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। जब मूल विधि पढ़ते हैं, यानी हमारे बैच में तो नहीं है वो, लेकिन आप देखते हो वहाँ आईपीसी की जो धाराएँ होती हैं उनकी बात की जाती है। तो बैंकिंग में भी ऐसे सर बहुत सारे एक्ट आते होंगे, बहुत सारे ऐसे लॉज आते होंगे जिनका इस्तेमाल हम बैंकिंग की फील्ड में करते हैं। मैं आपको बता दूँ, जैसे कि आप कहोगे सर आरबीआई एक्ट आता है, मेरी बात समझ रहे हो? तो आरबीआई एक्ट जो आता है तो बेसिक तौर पर आरबीआई एक्ट क्या होगा यहाँ पर आप कहेंगे सर वो एक्ट होगा जिसमें आरबीआई के बनने से लेकर आरबीआई के फंक्शंस के बारे में मेंशन होगा, जिसको आरबीआई बनाने से पहले पास किया गया था, 1934 के अंदर वो एक्ट आया था। मैं लिखवाऊँगा आपको इस बारे में। और एक आता है जो आजादी के बाद आया, दो खास है हमारे देश में, एक है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, जितने भी बैंकों के नए नियम हैं, क्योंकि आजादी से पहले के नियम अंग्रेजों के बनाए हुए थे, आजादी के बाद नियमों में बदला गया, भारत ने अपने हिसाब से चेंज किया और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट लाए उन्नीस सौ उनचास में। ये दो एक्ट खास होंगे और इसी के आधार पर हम लोग सारी बैंकिंग के काम करते हैं सर, सारे डिपॉजिट और लोन देते हैं। और यहाँ पर हम जो पैसा रखते हैं, सवाल पहला यही है कि अगर पैसा रखा है ये सोचकर सेफ और सिक्योर है, लेकिन अगर कभी ऐसा हो जाए कि हमारा बैंक इंसॉल्वेंट होने लगे, यानी बैंक के कर्जे ज्यादा हो जाएँ और बैंक की इनकम कम हो जाए सर, यानी बैंक की हालात इतने खराब हो जाएँ कि वो अपने कस्टमर को पे करने के एबल ना बचे, यानी बैंक के हालात इतने खराब हो जाएँ कि बैंक का लिक्विडेशन करना पड़े, यानी बैंक को बंद करने की स्थिति आ जाए, तो अगर ऐसा हो जाता है तो हमें हमारी जिम्मेदारी कौन देगा?
बिल्कुल आपको याद रखना है, फ्री बैच कोई भी ले सकता है और ग्रेड बी फ़ेज़ टू के लिए कोर्स अलग से लाने की कोशिश करेंगे मिथिलेश, लेकिन इस बैच में वो नहीं है, याद रखिएगा। सिर्फ़ प्रीलिम तक की बात इस बैच में होगी। तो आपने कहा सर ये पैसा जो हम रखते हैं बेसिकली इसका इंश्योरेंस होता है हमारा, और ये जो इंश्योरेंस होता है आप जानते हैं कि ये इंश्योरेंस करने वाली एक संस्था होती है हमारे पास, और उस संस्था के द्वारा ये ज़िम्मेदारी, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा किया जाता है। लेकिन सवाल यही है कि वो संस्था कौन सी है, वो बनाई कब गई है, उसका मुख्यालय कहाँ पर होगा, और अगर ऐसी कोई स्थिति आई तो हमें हमारा पैसा कब मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, और बेसिक तौर पर इससे रिलेटेड सारे प्रावधान हमसे एग्जाम में पूछे जाएँगे। तो मैं आज पहली बात जो कर रहा हूं वो यही है सर, बैंकिंग से रिलेटेड जो हमारा पैसा है, डिपॉजिट है, उसके इंश्योरेंस की कहानी। और इस बैच में प्री और मेंस आरबीआई ग्रेड बी के अलावा वो एक हाई लेवल एग्जाम होता है एक्चुअल में, उसके अलावा आपका जो एसबीआई, आईबीपीएस, आरआरबी और आरबीआई असिस्टेंट, ये सब के प्री और मेंस दोनों पूरे होंगे। ठीक है, सिर्फ एक बैच का प्री है इसमें, वो भी बहुत बड़ा एग्जाम एक्चुअली ग्रेड बी ऑफिसर का। तो आप पहली हेडिंग मेरे साथ डालेंगे जिसका नाम है DICGC, यानी इसका मतलब क्या होगा, सुनेंगे ध्यान से, deposit insurance and credit guarantee corporation. आप देखते हैं कि ये तो नाम है एक्चुअली फुल फॉर्म है, और बेसिकली याद रखना है कि ये फुल फॉर्म्स इंग्लिश में रहेंगी। तो मीनिंग को आपको सबसे पहले समझने की जरूरत है, DICGC है। मैंने आपसे कहा जब हम किसी भी संस्था को बनाते हैं तो आप इसके नाम को देखिएगा ध्यान से, इसके नाम से आपको एक इंफॉर्मेशन मिल गई होगी सर, ये डिपॉजिट के इंश्योरेंस के लिए और क्रेडिट की गारंटी के लिए काम करने वाली एक संस्था है। और इसे बनाने के लिए हमेशा मैंने आपसे कहा कि हर चीज का एक एक्ट लाया जाता है, एक कानून लाया जाता है। ये हमें क्या प्रोवाइड करती है? देखो सबसे पहले तो आप कहेंगे सर ये डिपॉजिट का इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है, लेकिन पहला सवाल यही है कि इसको जो बनाया गया है वो किस कानून के तहत बनाया गया, इसका जो फॉर्मेशन किया गया। देखो यहाँ पर 1961 के अंदर मैंने कहा ज्यादातर तो आरबीआई के एक्ट के तहत होती है कोई चीज या बैंकिंग रेगुलेशन के तहत। ये जो संस्था बनाई गई थी हमारी, इसका अपना खुद का एक्ट आया था सर, और उस एक्ट को बोलते हैं हम लोग DICGC act 1961। 1961 के अंदर आपको याद रखना है सबसे पहले इसको बनाने के लिए कानून पास किया गया भारत की संसद के अंदर, और संस्थाएँ बनाई गई दो, एक्चुअली दो संस्थाएँ बनी, एक का नाम था डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन और एक का नाम था क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन। याद रखना इस कानून के तहत दो संस्थाएँ बनाई गई, तो उसका नाम क्या था सर? एक का नाम था डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ठीक है, एक संस्था तो ये बनाई गई और दूसरी संस्था जो बनाई गई इसके अंदर उसका नाम था क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन। ये दोनों अलग-अलग थी। उसके बाद क्या था कि भारत सरकार ने जब ये दो संस्थाएं बनाई, मेरे भाई समझना बात, और ये दोनों अलग-अलग तरह से काम करती थी, बाद में इसको मर्ज कर दिया सरकार ने और 1978 के अंदर, याद रखना मेरी बात को ध्यान।